छत्ता जीवनी मंडी में गली छाप गुंडे ने दुकानदारों का जीना मुश्किल कर दिया है। गली छाप गुंडा मारपीट कर चौथ वसूली करता है। पुलिस ने गली छाप गुंडे को गिरफ्तार कर लिया है।
थाना छत्ता जीवनी मंडी में गली छाप गुंडे अमित का आतंक बना हुआ है, ऐसा आरोप लगाया गया है। अमित नाम का गली छाप गुंडा दुकानदारों के साथ मारपीट करता है और चौथ वसूली करता है। अमित नाम का गली छाप गुंडा थाना छत्ता जीवनी मंडी पुलिस चौकी के सामने रहता है और चौकी के आसपास के व्यापारियों को अक्सर परेशान करता है।
वो तो मजा कभी किसी दुकानदार को लूट पाट करना कभी किसी से करना यही करता रहता है। और
चौथ वसूली माँगता है।
हाँ सब भाँग दारू वारू सब पीता है वो तो सब। पैसे ही मांग लेता है जो किसी सामान ले किसी से पैसे ले कुछ ना कुछ जो जैसे वो करता है।
सर यही मतलब आसपास के छोटे बन छोटी मोटी बदमाशीगिरी करने के वो हैं। वैसे कोई लंबे चौड़ा क्रिमिनल रिकॉर्ड तो है नहीं ऐसा, लेकिन मतलब छोटे मोटे लोगों को परेशान करना उस तरीके से इसको बढ़ावा देना चाह रहे हैं ये मतलब दुकानदारों को परेशान करके मतलब एक बड़ा वो करना है इन लोगों को।
दुकानदारों को परेशान करना, लूटपाट करना।
मेरे ख्याल से सर काफ़ी हैं।
गली छाप गुंडे अमित का काफी आतंक है। यही वजह है कि कोई भी दुकानदार अब तक पुलिस से लिखित शिकायत नहीं कर पाया। यही वजह थी कि पुलिस गली छाप गुंडे पर कार्रवाई नहीं कर पा रही थी।
ये सब जब भी आता है अमित चौपली चौकी ठीक सामने रहता है, नशे में आता है, आते लूटपाट करता है, चौथ वसूली माँगता है, नहीं देने पर जान से मारी धमकी देता है, सामान फेंकता है। कई बार हमारे संग मारपीट कर चुका है। मैंने उसके घर वालों की मम्मी से, उसके भाई से शिकायत कर चुका हूँ मैं। घर वाले कहते हैं जो आपको कार्रवाई करना चाहो आप कार्रवाई कर सकते हो। करीब तीन चार साल से कर रहा है वो।
पीड़ित दुकानदारों की शिकायत पर पुलिस ने गली छाप गुंडे अमित को गिरफ्तार कर लिया है। ऐसा बताया गया है कि पूर्व में भी कई मुकदमे गली छाप गुंडे पर दर्ज हैं। Rakesh Kanaujia, C news Agra.